दोस्तों कहां जाता है कि एक लड़की जो जपान में होकाइडो नाम के सिटी में रहती थी उसका नाम कशीमा रेको था एक रात वो रेलवे ट्राक क्रॉसी कर रही थी कि अचानक उसके साथ एक ऐसा इंसिडेंट होता है जो उसकी जिंदगी को हमेशा के लिए बदल देता है उसका बॉडी दो टुकडे हो गया है उसका लोवर बॉडी कट चुका है और वो उसी जगा पर बस मरने ही वाली है बट स्टोरी यहीं खत्म नहीं हुई उसी रेलवे ट्राक पर अब उसकी आत्मा इतनी गुसे में थी कि वो एक नाइटमेर की तरह लोगों को दिखाई दे कुछ इंशन जपनीस लोगों का मानना है कि उन्होंने कशीमा को अपने दोनों हातों से चलते देखा है जिस पर टेके टेके का साउंड भी क्रेट होता है इतना तेज कि आप भाग ही नहीं सकते और अगर उसने आपको पकड़ लिया तो वो आपको भी दो टुकड़ों में डिवाइड कर देगी ऐसा भी कहा जाता है कि रात के अंधेरे में अगर टेके टेके सुनाई दे तो समझ लो आपका समय ख़र एंड वो आपको कभी भी पकड़ सकती है और फिर आपका भी वही हाल होगा जो उसका हुआ था दि एंड दोस्तों टेके टेके आ रही है क्या आ झाल